भाईज और भहनों, किसान हो, जवान हो, या फिर मेरे नवजवान बेटे बेटिया हो, सब के लिए एक संपुर्ण सोच के साथ, विकास का मंत्र ले करके, सब का साथ, सब का विकास, कोई भेदभाव नहीं, कोई मेरा तेरा नहीं, कोई अपना पराया नहीं, सब का साथ, सब का विकास, इसी एक मंत्र को सले करके, हमने काम किया है, और इसलिए, ये संपुर्ण हो पा रहा है, क्योंकि आपने साड़े चार वर्स पहले, एक मजबूत सरकार केंदर में बनाई थी, और मैं मानूं गया, पुरा देश, उत्तर प्रदेश का आभारी है, क्योंकि हिंदुस्तान को तीस साल के बाद, पुर्ण बहुमत की सरकार देना, हिंदुस्तान को पहली बार, तीस साल के बाद, स्थीर सरकार देना, हिंदुस्तान को तीस साल के बाद, मजबूत सरकार देना, हिंदुस्तान को तीस साल के बाद, फैसले लेने वाड़ी सरकार देना अगर उसमें सबसे बड़ी भूमिका किछे ने अदा की है तो ये मेरे उत्तर प्रदेश ने की है मेरे उत्तर प्रदेश के मत दाताओं ने की ये उत्तर प्रदेश के मत दाताओं के निर्ड़े सक्ति ने भारत का भाग्य बदल दिया है भारत के भाग्य की दिशा बदल दिये 30 साल से निराचा के गर्ट में डुबे हुए देश को नई आशा जगाने का काम 2014 यह उत्तप देश की जनता ने किया है और मजबूत सरकार का मतलब क्या होता है मजबूत सरकार का जन जन को लाब क्या होता है मजबूत सरकार से दुनिया में गवरव कैसे पैदा होता है ये उत्तर प्रदेश ने करके दिखाया है जिसका लाब पूरे हिंदुस्तान ने पाया है